अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ kaleji की recipe. आज हम कलेजी तैयार करने जा रहे हैं, बहुत मज़ेदार चटपटी सी और जल्दी से झटपट तैयार होने वाली कलेजी की recipe मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसके साथ ही मैं कुछ टिप्स भी आपको बताऊंगी कि किस तरीके से सॉफ्ट और मुलायम कलेजी हम घर में तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की recipe. Recipe शुरू करने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल बटन भी दबा दीजिए ताकि हमारी तमाम आने वाली वीडियोस आपको फौरी मिल सके। और अगर आप हमें इंस्टाग्राम पर या फेसबुक पे फॉलो करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की recipe. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक किलो हमने ये बीफ की कलेजी ली है। आप चाहें तो इसकी जगह पर मटन या चिकन की कलेजी भी ले सकते हैं, सेम तरीका यही रहेगा। एक cup cooking oil है, अगर ग्राम में देखें तो 125 ग्राम ये cooking oil है। एक दरमियाने साइज की प्याज ली है, उसको हमने स्लाइसेस में कट कर लिया। टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है, टू टेबल स्पून हरी मिर्च का पेस्ट है, चार से पाँच हरी मिर्चें ली थी, उसका हमने पेस्ट बना लिया। एक cup Dahi है, अगर ग्राम में देखें तो तकरीबन 125 ग्राम ये दही है। क्वार्टर टी स्पून haldi powder है, डेढ़ टेबल स्पून यानी one and half table spoon Dahnia powder है, वन टेबल स्पून Lal mirch powder है। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कमी और बढ़ती कर सकते हैं। वन टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर है, थोड़ा सा हमने जीरा लिया था, उसको हमने तवे पे रोस्ट कर लिया, फिर हमने उसका पाउडर बना लिया। वन टेबल स्पून सूखी मेथी है, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर है, वन टेबल स्पून नमक है या हस्बे ज़रूरत नमक ले लीजिए। सबसे पहले हम ऑयल डालेंगे। अब प्याज शामिल कर लेते हैं। प्याज को हमने ब्राउन करना है। प्याज ब्राउन हो चुकी, अब इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर रहे हैं, हरी मिर्च का पेस्ट शामिल कर रहे हैं। अब हम इसे एक मिनट भूनेंगे। ये भून चुका, अब इसके अंदर हम कलेजी शामिल कर रहे हैं, Lal mirch powder शामिल कर रहे हैं।
haldi powder शामिल कर रहे हैं, Dahnia powder शामिल कर रहे हैं। अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे। हमने इसको इतना भूनना है कि इसका ऑयल सेपरेट हो जाए, अलग हो जाए और मसाला इसका अच्छे से भून जाए। इसमें हमने नमक अभी ऐड नहीं करा। अगर आप इस वक्त इस पर नमक ऐड कर देंगे तो कलेजी बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगी, सॉफ्ट नहीं बनेगी। अगर सॉफ्ट कलेजी बनानी है तो नमक को आपने बिल्कुल तैयारी पर लास्ट के अंदर ही ऐड करना है। ये आप देख सकते हैं इसका ऑयल सेपरेट हो चुका है, अच्छे से मसाला इसका भून चुका है। अब इसमें हम दही शामिल कर रहे हैं, इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए गलने के लिए रख देंगे और गैस को आपने मीडियम टू लो पर रखना है। ये जितनी भी कलेजी हम तैयार कर रहे हैं ये मीडियम टू लो पर ही तैयार कर रहे हैं। 15 मिनट हो चुके हैं, अब हम इसे देख लेते हैं। अब हम इसके अच्छे से भुनाई करेंगे। अभी भुनाई हो चुकी है। सूखी हुई मेथी शामिल कर लेते हैं, भुना हुआ ज़ीरा शामिल कर रहे हैं, गरम मसाला पाउडर शामिल कर रहे हैं, नमक शामिल कर रहे हैं। मिक्स कर लेंगे। अभी भुनाई हो चुकी है, कलेजी हमारी तैयार हो चुकी है। अब लास्ट के अंदर इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया शामिल कर रहे हैं, मिक्स कर लेंगे। यह हमारी कलेजी तैयार हो चुकी है। तो देखा दोस्तों आपने कितनी मज़ेदार सी हमारी ये सॉफ्ट सी कलेजी तैयार हुई है। इसमें हमने पानी बिल्कुल शामिल नहीं करा। पानी शामिल करने से भी बाज़ वक्त कलेजी हार्ड हो जाती है। और नमक तो आपने इसमें लास्ट में ही ऐड करना है, क्योंकि नमक अगर आपने स्टार्टिंग में शामिल कर दिया तो कलेजी आपकी सॉफ्ट नहीं बनेगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ ही बेल बटन है वो भी दबा दीजिए ताकि हमारी तमाम आने वाली वीडियोस आपको फौरी मिल सकें। और अगर आप हमें इंस्टाग्राम पर या फेसबुक पे फॉलो करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।